दोस्तो अगर आप भी बुमनिशुर कुमार को एक शांदार तेज गिंद बाज मानते हैं तो नहीं इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो हैदरबाद और मुंबई इंडियंस के मुकाबले के दोरान एक ऐसी खुबसूरत लड़की को देखा गया जो की टिम डेविड के चको पर बेहद खुशी से पागल हो थी और जैसे ही डेविड आउट हुए मिस्ट्री गल बीच स्टेडियम में रोने लगी आखिरकार कौन है वो मिस्ट्री गल और टिम डेविड से उनका कनेक्शन जाने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा लेकिनों से पहले आप सबी को क्या लगता है कि पुपनिश्र कुमार और जस्पीत गुमरा में कौन है शांदार तेज गिंद बाज इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा और जिसमें त्रिपार्थी राहू लाजवाब बल्लेबाजी करते हुए 76 रनों की ताबड तोड पारी खेल रहे थे उन्होंने अपनी इस पारी में नौ चोके और तीन शांदार छके लगाए और अब जुरत थी हैदरबाद अपने 114 रनों के लक्ष का बचाव करे लेकि उम्रान मलिक ने एक बार फिर से अपनी रफ्तार से तीन बल्लेबाजों को गिरफ्तार किया और जिसमें इशान किशन शर्मा जैसे बड़े विगट भी शामिल थे और इन सारे ही बल्लेबाजों के बाद टिम डेविड के नाम की सुनामी आई और उन्होंने बल्लेबाजी में बहतरीन वल्लेबाजी की और गेंदबाज नतराजन उनके सामने उनको यहने चार छक्के लगाकर हैदरबाद से मुकाबला लगभग छीन लिया था लेकिन अपने इसी ओवर में नतराजन ने अपनी ही गेंदबर टिम डेविड को रन आउट करते हुए बदला पूरा कर लिया और इसके बाद भुवनेशर कुमार ने पारी का 19 वा ओवर मेडन फेकते हुए हैदराबाद की जीस उने शित कर दी लेकिन दोस्तों इस मुकाबले में आगरशन का केंदर रही एक खुबसूरत लड़की जिहां आपको बता दे कि टिम डेविड नेटराजन की कर फिदा हो गई थी और जैसे ही यह बल्ले बाज आउट हुआ तो सारा का चेहरा मायूस होगे और ऐसा लग रहा था कि स्टेडियम में रो रही हो दोस्तों आपको क्या लगता है कि सारा तेंदुल का टिम डेविट के बीच में कोई रिलेशन है या फिर नहीं इस बात का जवाब में नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजगा